नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल परिहार और आप सब लोग देख रहे हैं bankers way. एक सवाल आप सबके दिमाग में कि भैया एग्जाम दे दिया हम लोगों ने आईबीपीएस का, RRB PO and clerk prelims का, उसका रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट डिक्लेरेशन कब होगा, इसके लिए वेबसाइट पर चलते हैं। एक बार नोटिफिकेशन को देख लो। नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखो 18 तारीख को, 18 अक्टूबर को आपका मेंस होगा पीओ वालों का, 31 अक्टूबर को मेंस होगा क्लर्क वालों का। अब इस हिसाब से कैलकुलेशन लगाते हैं। देखो यार, कैलकुलेशन ये कहती है कि जब कभी भी मेंस का एग्जाम होता है ना, तो मेंस का एग्जाम होने से रिजल्ट आने के बीच की जो ड्यूरेशन है ना, यूजुअली वो 20 दिन रहती है। यूजुअली वो 20 दिन के आसपास रहती है, मतलब 20 दिन के आसपास समय मिलता है आपको, एग्जाम का रिजल्ट आ जाता है प्रीलिम्स का और मेंस की तैयारी आप कर रहे हो। हालांकि 20 दिन में तैयारी होती नहीं है, तैयारी तो आप पहले से कर रहे होते हो, बट आपके सामने इतना टाइम हो रहा होता है। अब जरा एक दिमाग लगाते हैं कि 18 तारीख को होना है, 18 अक्टूबर को होना है हमारा पीओ का मेंस, ठीक है। अभी हमें मालूम है कि ये तो rrb po का मेंस होना है, ठीक है। इसका मतलब ये है इसके 20 दिन पहले, आज तो 29 तारीख है, 29 सितंबर, फिर 30 हो जाएगा, रिजल्ट आ जाना चाहिए। या तो आज आ जाएगा रिजल्ट, आज नहीं होगा कल आ जाएगा, कल नहीं आया 30 तारीख को नहीं आया तो 1 तारीख को आना ही आना है, 1 को नहीं आया अगर तो 2 तारीख को तो हॉलीडे है, 2 को आएगा नहीं, फिर 3 को फिर सैटरडे है, फिर संडे है, यूजुअली आपका ये वीकेंड पर आ जाता है। तो मतलब मोस्ट प्रोबेबली 2 अक्टूबर को नहीं आएगा तो 1 अक्टूबर को ये टेंटेटिव इसकी डेट है रिजल्ट के डिक्लेयर होने की। ये अभी एनालिसिस के हिसाब से आ रही है, 1 अक्टूबर को ये रिजल्ट डिक्लेयर होने के चांसेस यहां पर है रिजल्ट की। ये टेंटेटिव डेट है, समझ रहे हो, ये आपकी टेंटेटिव डेट है। ये है पीओ वाले स्टूडेंट के लिए, जो पीओ के लिए अभी यहां पर जिनका एग्जाम देना। अब आ जाओ सेम एज क्लर्क में, 31 को एग्जाम है क्लर्क वालों का, है ना। अब 31 वालों के लिए सेम एज अगर हम देखें नेक्स्ट वीक आ जाएगा अपना, और नेक्स्ट वीक में फ्राइडे पड़ेगा 9 अक्टूबर को, 9 को तो कुछ है नहीं, फ्राइडे पड़ेगा 9 अक्टूबर को। 9 अक्टूबर को मोस्ट प्रोबेबली आ जाएगा यहां पर रिजल्ट इसका। ये क्लर्क वालों के लिए हो गया और ये अपना यहाँ पर पीओ वालों के लिए हो गया। देखिए तैयारी तो आप पहले से कर रहे हो, बट थोड़ा रिजल्ट आ जाता तो बहुत सी क्लैरिटी आ जाती, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को लगता नहीं कि यार हम इतने क्वेश्चन करके आए होगा कि नहीं होगा। लास्ट ईयर तो 70-70 के आसपास लोग करने वाले थे और उसी में उनका हुआ भी था, कट ऑफ भी वैसी गई थी, बट इस साल ऐसे वाले बच्चे कम है, 50-60 के आसपास करने वाले बच्चों की संख्या बहुत ज्यादा है। उसके हिसाब से ही देखो अब आएगी आगे क्या कट ऑफ आने वाली है, तो वो आप तभी देखना, उसके हिसाब से ही होगा जो कुछ होगा। बाकी ये आप तैयारी करते रहो अपनी लगातार। बाकी इसको लेकर ये बैच भी चल रहा है, आज ही बैच शुरू हुआ है आरआरबी मेंस को लेकर। Arun sir, Puneet sir, Vishal sir, हम तीनों पढ़ा रहे हैं वहां पर। और जीओ के लिए, जीए के लिए अनअकैडमी पर बहुत सारे एजुकेटर्स हैं, आपको जिनसे पढ़ना आप उनसे पढ़ सकते हो बढ़िया तरीके से। सेम एज कंप्यूटर्स के लिए आपको कहीं दिक्कत आएगी नहीं। इसके अलावा क्या आप में से जो भी लोग बिगिनर है ना, और बिगिनर अभी देख रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं पांच अक्टूबर के पांच अक्टूबर से एक और बैच आ रहा है। वो बैच जो पांच अक्टूबर से आ रहा है वो आईबीपीएस क्लर्क के स्टूडेंट्स के लिए, ये IBPS clerk 2020 की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स के लिए। और ये वाला जो बैच है ये बैच फाउंडेशन बैच है। और आपको मालूम है फाउंडेशन बैच की कितनी ज्यादा वैल्यू होती है, क्योंकि फाउंडेशन बैच में जो आप सीखते हो वो आप कहीं नहीं सीख पाते, क्योंकि फाउंडेशन बैच में आप बिल्कुल जीरो से सीखते हैं, टॉप लेवल का prelims and mains everything is going to be covered in the batch. ये हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं, team AVP आपको पढ़ा रही है, Arun sir, Vishal sir, Puneet sir. तो आप लोग जुड़ जाओ, हम लोग उससे जुड़ना है, अनअकैडमी प्लस पर सब्सक्रिप्शन लेना इसका। इसके लिए क्या करना आपको बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेना, वो आपके सारे एग्जाम को कवर कर लेगा। ट्वेल्व मंथ्स के सब्सक्रिप्शन में सारे एग्जाम्स कवर हो जाएंगे इसमें। अलॉन्ग विद दैट जब आप बारह महीने का सब्सक्रिप्शन ले रहे होंगे, इसकी जो फी होगी वो आपकी छह हजार रुपए फी आपको दिख रही होगी, ये फी भी कम हो जाएगी। इसके लिए क्या करना, वहां पर जब आप सब्सक्रिप्शन लोगे लिखकर आएगा छोटा सा, बहुत छोटा सा लिखा होता है, लिखा होता है do you have any referral code, तो वहां पर आप इस रेफरल कोड को यूज करना, team AVP का है AVP ten, AVP ten, इस रेफरल कोड का जब आप इस्तेमाल करोगे आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और आपका सब्सक्रिप्शन हो जाएगा। Once the subscription is done, जैसे ही डन हो जाएगा सब्सक्रिप्शन, आप क्लास लेने शुरू कर दो। पांच अक्टूबर से उसकी क्लास चल रही है और आरआरबी की पीओ और क्लर्क मेंस की तैयारी कर रहे हो तो उसकी क्लासेस तो ऑलरेडी आज से शुरू हो गई। So it's up to you, अपने हिसाब से तैयारी करिए बढ़िया तरीके से। मेरी शुभकामना आप सभी के साथ में, आप सभी का सिलेक्शन हो, जल्दी से जल्दी सिलेक्शन हो। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।